Good morning YouTube. आइए B-COM थर्ड पार्ट का आज लेक्चर नंबर फोर है जिसमें INTRODUCTION हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। इस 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 INTRODUCTION सीरीज में कल हम लोगों ने डिस्कस किया हुआ था ASSESSMENT YEAR को अंडरस्टैंड करना। थोड़ा सा आज और 10 मिनट टाइम लगा के थोड़ा सा इसको डिटेल्स में आपको हम डिस्कस करने का कोशिश करते हैं। हो सकता है लास्ट लेक्चर वाले वीडियो में आपको ये पूरा तरीके से समझ में नहीं आया हो, तो थोड़ा सा एक और एक बार प्रयास करते हैं, क्योंकि ये बहुत रिलेवेंट है और आपके ऊपर अप्लीकेबल है जो आपका एग्जाम होगा ASSESSMENT YEAR कर निर्धारण वर्ष 2020-21। आइए थोड़ा सा हम इसको और डिटेल में डिस्कस करने का कोशिश करते हैं। देखिए, अगर हम बात करें कि आपके पास ASSESSMENT YEAR और FINANCIAL YEAR, कैलेंडर ईयर और करंट ईयर, चार ईयर आएगा तो उसमें कंफ्यूजन होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आपके लिए जो अप्लीकेबल है, अगर आपने देखा ASSESSMENT YEAR जिसको हम लोग ए वाई से डिनोट करते हैं, 2020 इस से रेलेवेंट आपको टॉपिक डिस्कस करने हैं, राइट। अब थोड़ा सा इसको <clears throat> टाइम फ्रेम में लेके हम डिस्कस करने की कोशिश करते हैं। चलिए जी, स्टार्ट करते हैं यहाँ से। मान लेते हैं आपका यहाँ से ईयर स्टार्ट हो रहा है, ईयर ध्यान से देखेंगे हम लोग, राइट। अब ईयर स्टार्ट हो रहा है तो एक तो स्टार्ट होता है आपका ईयर 1 जनवरी से, मान लेते हैं फर्स्ट जनवरी, और एंड होगा आपका <clears throat> थर्टी फर्स्ट दिसंबर। फिर स्टार्ट होगा, फिर थर्टी फर्स्ट दिसंबर अगले साल का, फिर थर्टी फर्स्ट दिसंबर, ऐसा चलते रहेगा। तो इस ईयर को हमने डिस्कस भी किया था, इस ईयर को हम लोग बोलते हैं calendar year, calendar year, right. Calendar year का कोई रेलेवेंस नहीं है INCOME TAX में, इसलिए हमने कल बोला भी था कि इसको आप इग्नोर कर दीजिए, ये वाला ईयर हमारे काम का नहीं है। अब हम बात करते हैं कि एक ईयर आपके पास जो होगा वो होगा FINANCIAL YEAR, राइट। तो FINANCIAL YEAR स्टार्ट होगा एक तारीख से, एक अप्रैल से, एक अप्रैल से स्टार्ट होगा और 31 मार्च को खत्म होगा। फिर 1 अप्रैल को स्टार्ट होगा, फिर 31 मार्च को खत्म हो जाएगा, फिर 1 अप्रैल को स्टार्ट होगा और 31 मार्च को खत्म हो जाएगा, राइट। अब ये स्टार्ट और खत्म जो हो रहा है, इसमें देखिए ध्यान से, ये महीना कितना है, ये भी 12 महीना, ये भी 12 महीना और ये भी 12 महीना।
राइट। अब 1 अप्रैल से स्टार्ट हुआ <clears throat> और ख़त्म हुआ आपका 31 मार्च को। अब एग्जाम्पल को थोड़ा सा बेहतर समझने के लिए हम ले लेते हैं कि ये स्टार्ट हुआ है 1/4/2019 स्टार्ट हुआ तो एंड कब होगा? 20 में, राइट, फिर 21 में, फिर 22 में। अब 1/4/19 से लेकर 31/3/20 तक जो ईयर हुआ वो एक साल का हुआ, इसको हम लोग बोलेंगे FINANCIAL YEAR, इसी को हम लोग बोलेंगे FINANCIAL YEAR। FINANCIAL YEAR, FINANCIAL YEAR का मतलब होता है a period of 12 month start from 1st April 2019 and end with 31st March 2020, right. तो एक साल हो गया, इसको हम लोग बोलेंगे FINANCIAL YEAR। ये भी आपका यहाँ से लेके यहाँ तक FINANCIAL YEAR बोला जाएगा। अब इसको हम बोलेंगे FINANCIAL YEAR 2019-20, इसको भी आप बोलोगे FINANCIAL YEAR 2020-21, इसको आप बोलोगे FINANCIAL YEAR 21-22। अभी भी हम ASSESSMENT YEAR पे नहीं पहुँचे हैं, ये तो FINANCIAL YEAR हो गया। अब आपके सामने बात आएगा कि अगर FINANCIAL YEAR आपने डिसाइड कर लिया तो आपको क्या देखना है। अब ये FINANCIAL YEAR हो गया, अब आपको बात करना है कि अगर इस FINANCIAL YEAR में आपने पैसा कमाया है INCOME TAX में, अगर आपने 1/4/2019 से लेकर 31/3/20 में जो पैसा कमाया है उस पे INCOME TAX आपको निकालना है, उसका आपको क्वेश्चन का सवाल ब-, का आंसर बनाना है, तो इस FINANCIAL YEAR 19-20 को हम INCOME TAX की लैंग्वेज में कहेंगे ये है आपका प्रीवियस ईयर, इसको हिंदी में भी बोलते हैं हम लोग गत वर्ष। तो गत वर्ष से यहाँ पे रिलेवेंस ये है कि गत वर्ष उसको बोलते हैं ऐसा FINANCIAL YEAR जिसमें आपने पैसा कमाया। तो आपका FINANCIAL YEAR का मतलब क्या हो गया, 1/4 से शुरू होकर 31 मार्च तक। तो ऐसे FINANCIAL YEAR जिसमें आपने पैसे को कमाया वो आपको कहलाएगा गत वर्ष। गत वर्ष का हिंदी में हो गया और प्रीवियस ईयर इंग्लिश में बोलते हैं। तो प्रीवियस ईयर्स को हम बोलते हैं ऐसे FINANCIAL YEAR जिसमें आपने इनकम कमाया। तो आपने इनकम कब कमाया, 1/4/19 से लेकर 31/3/20 तक, तो इसको हम लोग बोलेंगे गत वर्ष। तो आपका गत वर्ष क्या कहलाएगा, गत वर्ष भी कहलाएगा 2019।
क्लियर है? अब ज़ाहिर सी बात है, इस गत वर्ष की अगर बात करें हम 19-20 का, तो आपके सामने फिर से हम लिखते हैं, ये कब से स्टार्ट हुआ होगा? एक चार दो हज़ार उन्नीस से स्टार्ट हुआ होगा और ख़त्म कब होगा? इकतीस तीन दो हज़ार बीस को। अब इस गत वर्ष में आपने इनकम कमाया, क्या इकतीस तारीख की रात को जाके INCOME TAX भर दोगे? नहीं। अब आपने एक चार उन्नीस से लेकर इकतीस मार्च बीस तक जो इनकम आपने जनरेट किया, कमाया, उसका INCOME TAX जो निकालने का कोशिश करोगे आप, तो ज़ाहिर सी बात है एक अप्रैल से करोगे। तो आप गए कब? एक अप्रैल को, एक अप्रैल 2021 को आप गए और आपने इनकम कैलकुलेट करना शुरू किया, तो साल चेंज हो गया, फिर से आपका FINANCIAL YEAR चेंज हो गया, ठीक है, सॉरी 20 को, 21 को नहीं 20 को, यहाँ पे मार्च 20 खत्म हुआ है तो मार्च अप्रैल एक तारीख को 20 तारीख 20 में आप गए, तो यहाँ से आपने स्टार्ट करना शुरू किया, तो अब ये अलग एक साल शुरू हो गया, ये खत्म होगा इकतीस तीन इक्कीस, तो ये भी आपका कौन सा ईयर कहलाएगा? ये भी FINANCIAL YEAR है। लेकिन इस FINANCIAL YEAR में आप क्या इनकम कमा रहे हो? नहीं, इस FINANCIAL YEAR में आप इनकम पे टैक्स निकालने का कोशिश कर रहे हो, तो इसीलिए इसको बोला जाता है ASSESSMENT YEAR, मतलब कर निर्धारण वर्ष। मतलब आपने इनकम कमाया 19-20 में, उस इनकम पे आपने कर का निर्धारण कब किया? 20-21 में। इसीलिए आपका ऐसा FINANCIAL YEAR जिसमें आप कर का निर्धारण करोगे तो वो FINANCIAL YEAR कहलाएगा आपका ASSESSMENT YEAR। तो आपको ASSESSMENT YEAR यही पढ़ना है, ASSESSMENT YEAR 2020-21, राइट। तो आपको अगर ध्यान से देखेंगे, आपके बुक पे प्रिंट है ASSESSMENT YEAR 2021, तो ASSESSMENT YEAR 2021 में आपको जो ध्यान रखना है वो साल आपका कौन सा रहेगा? एक चार उन्नीस से स्टार्ट होगा और 31 मार्च 2020 को खत्म होगा, जिसका निर्धारण, जाहिर सी बात है, कर का निर्धारण कब कर रहे हो आप? 2021 में, इसलिए इसका नाम रहेगा ASSESSMENT YEAR 2021। थोड़ा सा और डिटेल में ले लेते हैं। अगर हम बात करें डेफिनेशंस के तौर पे, तो अगर आप देखेंगे तो हमारे पास एक वर्ड निकल के आ रहा है कैलेंडर ईयर। कैलेंडर ईयर का मतलब 12 महीना, 12 महीना शुरू कहाँ से हो रहा है? स्टार्ट हो रहा है 1 जनवरी से, एंड कब हो रहा है? 31 दिसंबर को। दूसरा कॉन्सेप्ट आपके पास निकल के आया FINANCIAL YEAR। FINANCIAL YEAR का मतलब 12 महीना।
स्टार्ट कब से हो रहा है? स्टार्ट हो रहा है एक अप्रैल से, एंड कब हो रहा है? इकतीस मार्च को। INCOME TAX में इसका कोई मतलब नहीं है, इसी को लेके चलते हैं। अब यही FINANCIAL YEAR कौन कौन में कन्वर्ट हो जाएगा? एक कन्वर्जन हो जाएगा इस FINANCIAL YEAR का प्रीवियस ईयर, प्रीवियस ईयर जिसमें आपने इनकम को कमाया, जिसमें आपने इनकम को कमाया। तो आपके सिलेबस के लिए आपने इनकम कब कमाया है? एक चार दो हज़ार उन्नीस से लेकर इकतीस तीन दो हज़ार बीस तक के कमाए हुए इनकम को आपको कैलकुलेट करना है। इसी में निकल के आ जाएगा आपका ASSESSMENT YEAR जिसमें आपने टैक्स का निर्धारण या गणना किया। ठीक है, तो कब निर्धारण करोगे आप? एक चार बीस से शुरू करोगे और इकतीस तीन दो हज़ार इक्कीस को आप खत्म करोगे, इसीलिए इसको ASSESSMENT YEAR बोला जाता है। अब रहा बात, लगे हाथ एक काम और भी देख लीजिए, क्योंकि ये हर साल चेंज होता है INCOME TAX में थोड़ा सा लॉ, तो आपको एक चार उन्नीस से लेकर इकतीस तीन बीस तक के इनकम पे ही आपको गणना करना है। तो ये जो चेंजेज आया होगा INCOME TAX में, ये कब आया होगा? तो फरवरी, एक फरवरी दो हज़ार उन्नीस को जो बजट आया होगा, या इसको हम लोग बोलते हैं फाइनेंस एक्ट भी, कब आया होगा? 2019 वाले फाइनेंस एक्ट में जो बातें कही गई होंगी वही अप्लीकेबल होगा आपके एग्जाम में। उसके बाद 20 में भी आया है, 21 में भी आया है, ये अभी आपको ध्यान में रखने की जरूरत नहीं है। ऐसा इसलिए क्योंकि 20 में भी बहुत सारी बातें कह चु-, कही जा चुकी है, 21 में भी बहुत सारी बातें कही जा चुकी है, तो आप कंफ्यूज नहीं होंगे। आज आप हैं 4 मार्च में, 4 मार्च 2021 में हैं, तो आपके पास ये भी अवेलेबल होगा, ये भी अवेलेबल होगा। जैसे INCOME TAX इसमें कुछ और एग्जम्पशन था, छूट थी, इसमें छूट को बढ़ा दिया गया, इसमें भी बढ़ा दिया गया, तो ऐसा कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। इसलिए ASSESSMENT YEAR और प्रीवियस ईयर का कॉन्सेप्ट आपको बहुत ध्यान से देखने की जरूरत है। आशा है आपको INCOME TAX का ये प्रीवियस ईयर और FINANCIAL YEAR का कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा, क्योंकि आगे ये साल हमेशा चलता रहेगा, तो आगे साल जो चलता रहेगा फिर ये भी, ये साल भी, ये कर निर्धारण वर्ष इसका है तो ये भी किसी अगले साल में जाके ये भी प्रीवियस ईयर बनेगा, फिर वो साल भी अगले साल में प्रीवियस ईयर बनेगा। तो प्रीवियस ईयर का मतलब आपको समझ में आना चाहिए, जिसमें आपने इनकम को कमाया है तो आपके एग्जाम के लिए वो कमाया हुआ साल कौन सा है, एक चार उन्नीस से लेके इकतीस तीन बीस तक। और आपने कर का निर्धारण किसमें किया, एक चार बीस से लेकर इकतीस तीन इक्कीस तक, तो इसको हम लोग बोलेंगे ASSESSMENT YEAR। तो अगर हम बात करें तो प्रीवियस ईयर की बात करें तो प्रीवियस ईयर हो जाएगा आपका उन्नीस बीस, जिसका ASSESSMENT YEAR हो जाएगा आपका बीस इक्कीस, ठीक है। तो बीस इक्कीस का जो ASSESSMENT YEAR होगा उस पे फाइनेंस एक्ट या INCOME TAX act 1961 में जो भी संशोधन फाइनेंस एक्ट 2019 तक हुए हैं वही प्रोविजंस आपको ध्यान में रखने हैं। तो चलिए मिलते हैं कुछ ऐसे अपडेट में, तब तक आप चैनल पे बने रहिए। अभी तक लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि सब नोटिफिकेशन आपको आते रहेगा। लेक्चर का सीरीज एकदम सीक्वेंस में डाला जा रहा है, lecture number one two three four। जिन लोगों ने अभी तक लेक्चर को नहीं देखना शुरू किया है तो वहाँ से आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर लिंक है, आप वहाँ से देख सकते हैं डिटेल में जाके। चलिए मिलते हैं कुछ ऐसे वीडियो के साथ, तब तक जय हिंद।